स्वागत है दोस्तों, आज 1 अप्रैल 2023 दिन शनिवार का। आज के मुख्य समाचार, बड़ी खबरें, देश और दुनिया का ताजा अपडेट लेकर हाजिर हो चुके हैं। देश के अलग अलग राज्यों की ओर से, सरकारों की ओर से महत्वपूर्ण अपडेट आ चुका है। नए नियम, बड़ी घोषणा और बड़ा ऐलान की जानकारियां लेंगे। वीडियो को आप पूरा ध्यान से आखिर तक जरूर देखते रहिएगा। हमारी टीम की मेहनत और मोटिवेशन के लिए प्लीज इस वीडियो को आप लाइक जरूर करिएगा। फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी खबर। सरकार ने छोटी बचत योजनाओं पर ब्याज दरों में इजाफा कर दिया है। वित्तीय वर्ष 2022-23 के आखिरी दिन सरकार ने छोटी बचत योजनाओं में निवेश करने वालों को बड़ी खुशखबर दी है। सरकार ने छोटी बचत योजनाओं के ब्याज दरों में इजाफा कर दिया है। 1 अप्रैल 2023 से नई ब्याज दरें लागू हो जाएगी और सरकार के इस फैसले का लाभ senior citizen saving scheme, national saving certificate, Sukanya Samriddhi Yojana, Kisan Vikas Patra जैसी योजनाओं में निवेश करने वाले लोगों को फायदा मिलेगा। सुकन्या समृद्धि योजना पर ब्याज दर सात दशमलव छह प्रतिशत से बढ़ाकर आठ प्रतिशत कर दी गई है। किसान विकास पत्र पर ब्याज दर सात दशमलव दो प्रतिशत से बढ़ाकर सात दशमलव पांच प्रतिशत कर दी गई है। डिटेल और आप इस चार्ट में देख सकते हैं। वहीं सरकार ने नई व्यापार नीति का भी ऐलान किया है। अब रुपए में इंटरनेशनल लेन देन की तैयारियां हो रही हैं। सरकार ने 2023 के लिए नई विदेश व्यापार नीति का ऐलान कर दिया है। सरकार अब सभी विदेशी लेन देन को भारतीय करेंसी में करने की तैयारी कर रही है। नई पॉलिसी से भारत का एक्सपोर्ट 700 अरब डॉलर के आंकड़े को पार कर जाएगा। कॉमर्स मंत्री पीयूष गोयल ने नई विदेश ट्रेड पॉलिसी की घोषणा की है। वहीं पीएम मोदी का आज भोपाल दौरा, इंदौर हादसे के मद्देनजर रोड शो और स्वागत कार्यक्रम रद्द हो गए। इस तरह के अपडेट्स आ रहे हैं। आज पीएम मोदी भोपाल में पूर्व निर्धारित कंबाइंड कमांडर कॉन्फ्रेंस में शामिल होंगे और वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को भी हरी झंडी दिखाएंगे। इंदौर हादसे से जुड़ा अपडेट भी आ रहा है। इंदौर मंदिर में जो हादसा हुआ उसमें दो बॉडी और मिली और अब तक छत्तीस लोगों की मौत हो चुकी है। मंदिर ट्रस्ट अध्यक्ष सचिव पर गैर इरादतन हत्या का केस भी दर्ज कर लिया गया है। इंदौर के बेलेश्वर महादेव झूलेलाल मंदिर हादसे में छत्तीस लोगों की जानें चली गई हैं और बीस से ज्यादा लोगों का भी इलाज चल रहा है। बड़ी खबर आ रही है, पीएम मोदी की डिग्री मांगे जाने के मामले में हाईकोर्ट का फैसला आया है। अरविंद केजरीवाल पर जुर्माना लगाया गया है। प्रधानमंत्री की डिग्री मांगे जाने के मामले में गुजरात हाईकोर्ट ने शुक्रवार को फैसला सुनाते हुए कहा है, पीएमओ को उनकी ग्रेजुएशन की डिग्री प्रमाण पत्र देने की आवश्यकता नहीं है। हाईकोर्ट ने केंद्रीय सूचना आयोग के उस आदेश को खारिज कर दिया जिसमें गुजरात यूनिवर्सिटी को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को प्रधानमंत्री narendra modi की डिग्री के बारे में जानकारी देने का निर्देश दिया गया था। वहीं अदालत ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया है। बड़ी खबर है, वर्ल्ड bank के निर्विरोध अध्यक्ष चुने गए भारतीय मूल के अजय बंगा, यूएस समेत कई बड़े देशों का समर्थन। विश्व bank के अगले अध्यक्ष बनने के लिए भारतीय अमेरिकी बिजनेस लीडर अजय बंगा तैयार हैं और इस पद के लिए वे एकमात्र उम्मीदवार है क्योंकि किसी अन्य उम्मीदवार को नामांकित ही नहीं किया गया है। पद के एकमात्र उम्मीदवार बंगा का अब फॉर्मल इंटरव्यू होना बाकी है। साथ ही बड़ी खबर है, सरकार ने भारी वाहनों के अनिवार्य फिटनेस टेस्ट की जो तारीख है वो आगे बढ़ा दी है। भारत सरकार ने भारी माल और यात्री मोटर वाहनों के लिए अनिवार्य फिटनेस परीक्षण की तिथि को अठारह महीने बढ़ाकर एक अक्टूबर दो हजार चौबीस कर दिया है। इससे पहले सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने कहा था एटीएस के माध्यम से भारी माल वाहनों और भारी यात्री मोटर वाहनों के लिए फिटनेस परीक्षण 1 अप्रैल 2023 से अनिवार्य हो जाएगा, लेकिन अब इसमें बढ़ोतरी हो गई है। एटीएस पर फिटनेस टेस्ट की जो तारीख है वो बढ़ गई है। वही दोस्तों, हार्ट अटैक से जुड़ा एक अपडेट आ रहा है। हार्ट अटैक के बाद अब सेल प्रोग्रामिंग की मदद से दिल को रिपेयर किया जाएगा। एक नया शोध हुआ है। वैज्ञानिकों ने सेलुलर प्रोग्रामिंग का लाभ उठाने के लिए प्रोटीन के एक समूह की पहचान की है, जिससे दिल की कोशिकाओं को पहुंचे नुकसान को काफी हद तक कम किया जा सके। बड़ी खबर राजधानी दिल्ली को लेकर आ रही है। दिल्ली एनसीआर में आजकल के दिनों में मौसम पल पल में अपना मिजाज बदल रहा है। बीते दो दिनों से लगातार बारिश और तेज हवाएं चलने का दौर शुक्रवार को भी दिल्ली में जारी रहा। फिलहाल आज भी मौसम ऐसा ही बना रहने का अनुमान है। तीन अप्रैल से फिर तापमान में बढ़ोतरी शुरू हो जाएगी। इटली में चैट जीपीटी पर बैन लगा दिया गया है। चैट जीपीटी आजकल के दिनों में काफी ज्यादा पॉपुलर हो रहा है, लेकिन इसके साथ ही अब इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल को कई देशों में बैन करने की बातें उठ रही हैं। इटली में ओपन एआई के इस टूल पर प्रतिबंध लगा दिया गया है, बैन लगा दिया गया है। बताया जा रहा है कि जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन का ये उल्लंघन कर रहा है। प्राइवेसी को लेकर खतरा, डेटा लीक होने को लेकर भी अपडेट्स आ रहे हैं और चैट जीपीटी एक बार फिर से सुर्खियों में है। बड़ी खबर है, कोरोना के बढ़ते मामले कहीं लहर तो नहीं, डॉक्टरों ने गंभीर बताया। लोगों में संक्रमण नए वेरिएंट के कारण बढ़ रहा है या फिर लोगों की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो रही है। इस सवाल पर विशेषज्ञ कह रहे हैं कि जो लोग संक्रमित हो रहे हैं उनसे जुड़ी जानकारियां इकट्ठी करनी चाहिए, तभी यह पता चल पाएगा कि प्रतिरोधक क्षमता तो नहीं घट रही है। दरअसल हमारे देश में कोरोना संक्रमण की रफ्तार दोगुनी रफ्तार से बढ़ रही है। बीते 24 घंटे में कोरोना वायरस के तीन हजार पिचानवे नए मामले सामने आए हैं। यहाँ तक कि तमिलनाडु के सरकारी अस्पतालों में तो 1 अप्रैल से मास्क लगाना भी अनिवार्य होने जा रहा है। तमिलनाडु सरकार ने कोरोना वायरस से संक्रमण के बढ़ते मामलों के बीच शनिवार से ही राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों में मास्क लगाना अनिवार्य करने का फैसला लिया है। चलिए आगे बढ़ते बड़ी खबर आ रही है। ट्रांसजेंडर महिला को भी घरेलू हिंसा कानून के तहत राहत पाने का अधिकार, उच्च न्यायालय का यह बड़ा फैसला है। घरेलू हिंसा कानून के तहत बॉम्बे हाईकोर्ट ने यह महत्वपूर्ण फैसला सुनाया है और इसके तहत ट्रांसजेंडर व्यक्ति जो लिंग परिवर्तन सर्जरी के बाद महिला बन गई हैं, वह भी घरेलू हिंसा कानून के तहत राहत पाने का अधिकार रखती हैं। वही दोस्तों, आज 1 अप्रैल 2023 है और आज से ही कई तरह के नए नियम भी लागू होने वाले हैं। देश में बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। इसको लेकर हमने आपको दो वीडियो पहले ही सेपरेट रूप से बताए हैं, जिनमें 1 अप्रैल 2023 से लागू होने वाले नए नियमों के बारे में डिटेल से जानकारियां दी हुई है। संक्षिप्त में जानकारियां आपको यहां पर भी और बता देते हैं। आज 1 अप्रैल से नया फाइनेंशियल ईयर यानी 2023-24 की शुरुआत हो रही है और यह नया साल कई तरह के बदलाव लेकर भी आ रहा है। यानी 1 अप्रैल से सुनार जो है वो सिर्फ 6 डिजिट वाले हॉलमार्क सोने के आभूषणों को ही बेच पाएंगे। सोना खरीदने बेचने वालों के लिए आज से बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। इसके अलावा दवाइयां भी आज से महंगी होने जा रही हैं। साथ ही इनकम टैक्स के नए नियम भी आज से लागू होने वाले हैं। आज से सिर्फ और सिर्फ 6 डिजिट वाले हॉलमार्क के सोने के आभूषणों की बिक्री होगी। इससे लोगों को फायदा होगा कि उन्हें डुप्लीकेट सोना नहीं मिलेगा या फिर कम कैरेट का सोना नहीं मिलेगा। 4 डिजिट वाली जो हॉलमार्किंग व्यवस्था है वो बंद हो जाएगी और 6 डिजिट वाली हॉलमार्किंग व्यवस्था आज से लागू होगी। यानी कि अब हर सोने का एक यूनिक हॉलमार्क नंबर होगा और ये नंबर किसी और दूसरे सोने का नहीं होगा। तीन बड़े फायदे होंगे इससे, नकली या फिर कम शुद्ध वाले सोने की बिक्री पर रोक लगेगी। सोने से बनी ज्वेलरी कितने कैरेट की है ग्राहकों को इसकी गारंटी मिलेगी। इसके अलावा सोना या उससे बने ज्वेलरी को ट्रेस करना भी बहुत आसान हो जाएगा, तो ग्राहकों को तीन बड़े फायदे मिलने वाले हैं। साथ ही दोस्तों, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना आज से बंद होने जा रही है।
वहीं हीरो मोटोकॉर्प की गाड़ियों की कीमतें दो प्रतिशत बढ़ जाएगी। बाइक और स्कूटर की कीमतों में दो प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है। इसके अलावा कई कंपनियों की कारें भी आज से महंगी होने जा रही हैं। सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में अब अधिकतम तीस लाख रुपए निवेश कर सकेंगे, पहले पंद्रह लाख रुपए निवेश किए जा सकते थे। वहीं महिला सम्मान स्कीम भी शुरू होने जा रही है। बजट में साढ़े सात प्रतिशत ब्याज दर के साथ महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट लॉन्च की गई। महिलाएं दो सालों के लिए अधिकतम दो लाख रुपए जमा कर सकेगी। आज से स्मॉल सेविंग स्कीम की नई ब्याज दरें भी लागू हो गई है, जैसा कि हमने अभी आपको बताया। सुकन्या समृद्धि योजना, पीपीएफ, किसान विकास पत्र, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, इस तरह की जो स्कीम है उस पर ब्याज दरों के नए नियम लागू हो गए। वहीं LPG गैस सिलेंडर के दामों में अपडेट फिलहाल नहीं मिल पाया, जैसे अपडेट आएगा हम आपको सेपरेट वीडियो में अलग से बताएंगे। इसके अलावा यूपीआई ट्रांजैक्शन पर फीस लगने को लेकर जो अपडेट चल रहे हैं उसको लेकर भी जानकारी आ रही है। एनपीसीआई ने कहा कि केवल वॉलेट जैसे प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट से ट्रांजैक्शन पर एक दशमलव एक प्रतिशत फीस लगेगी। प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट यानी पीपीआई से किए गए ट्रांजैक्शन पर चार्ज से जुड़ी जानकारी एनपीसीआई ने शेयर की है। Bank account to account transaction free रहेगा। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है। राजस्थान में रहने वाले दोस्तों और मित्रों के लिए भी बड़ा अपडेट आ रहा है। आज से ही कई तरह के नए फायदे मिलेंगे। प्रदेश के 11 लाख किसानों को 2000 यूनिट महीने तक फ्री बिजली मिलनी आज से शुरू हो जाएगी। किसानों को रोज छियासठ यूनिट तक बिजली फ्री मिलेगी। फ्री बिजली का फायदा कृषि कनेक्शन पर मिलेगा और इसी तरह से आम बिजली उपभोक्ताओं को 100 यूनिट महीने तक फ्री बिजली मिलेगी। उज्ज्वला योजना वाले परिवारों को आज से ही पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर मिलेगा। इसके अलावा राजस्थान में रोडवेज की बसों में अब आज से ही आधा किराया देना पड़ेगा। महिलाओं को रोडवेज किराए में छूट तीस प्रतिशत से बढ़ाकर पचास प्रतिशत करने की बजट की घोषणा लागू हो जाएगी। चिरंजीवी योजना में पच्चीस लाख रुपए तक इलाज करवा सकेंगे। वहीं सामाजिक सुरक्षा पेंशन की जो राशि है वो अब एक हजार रुपए मिलेगी, यानी पेंशन आज से ही बढ़ जाएगी। सरकार में पार्ट टाइम काम करने वाले कर्मचारियों को आज यानी एक अप्रैल से ही पंद्रह प्रतिशत पैसा बढ़ जाएगा। Anganwadi worker, ASHA worker, work charge कर्मचारियों को भी इसमें शामिल किया गया है। पालनहार योजना वाले साढ़े छह लाख अनाथ बच्चों को अब पंद्रह सौ रुपए हर महीने मिलेंगे। पार्ट टाइम कर्मचारियों को रिटायरमेंट पर तीन लाख रुपए तक मिलेंगे। शहरी निकाय और पंचायती राज कर्मचारियों के भत्ते भी पंद्रह प्रतिशत बढ़ जाएंगे, यानी पार्षद, नगरपालिका अध्यक्ष, सभापति, मेयर, वार्ड पंच, सरपंच, पंचायत समिति मेंबर, जिला परिषद के मेंबर, प्रधान और जिला प्रमुखों के भत्ते और मानदेय एक अप्रैल से पंद्रह प्रतिशत बढ़ जाएंगे। डीजल वाहनों का रजिस्ट्रेशन सस्ता होगा। डीजल वाहनों पर वन टाइम टैक्स दो प्रतिशत कम होगा। तो इस तरह के बड़े बदलाव राजस्थान में भी देखने को मिलेंगे। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, अपडेट खबर। धोखाधड़ी, ठगी जैसे आपराधिक कृत्यों पर उपभोक्ता फोरम से फैसला नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा अपडेट दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी की है कि कपटपूर्ण कृत्यों या आपराधिक मामले जैसे धोखाधड़ी या धोखाधड़ी से जुड़े मामलों का फैसला उपभोक्ता फोरम नहीं कर सकता है। साथ ही कहा कि सेवा में कमी को आपराधिक कृत्यों से अलग किया जाना चाहिए। समलैंगिक शादी के विरोध में उतरी संस्थाएं राष्ट्रपति सहित सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को पत्र लिखे गए हैं। समलैंगिक शादी को मान्यता देने को लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की गई है। अब देश की कई संस्थाएं भी इसके खिलाफ आ गई हैं। उज्जैन से जुड़ा बड़ा अपडेट आ रहा है। तीन से दस अप्रैल तक गर्भगृह में प्रवेश बंद रहेगा।
महाकालेश्वर मंदिर में दर्शन करने आने वाले श्रद्धालुओं को, दर्शनार्थियों को 3 अप्रैल से 10 अप्रैल के बीच गर्भगृह में प्रवेश नहीं मिल पाएगा। ये बड़ा बदलाव पंडित प्रदीप मिश्रा की कथा को लेकर किया गया है। इसके अलावा ट्विटर ब्लू टिक से जुड़ा अपडेट है। ट्विटर ब्लू की सेवा लेने वाले यूजर्स को लंबे post करने की सुविधा मिलती है। इसके अलावा ब्लू टिक मिलता है और साथ ही ट्वीट को एडिट करने का ऑप्शन भी मिलता है। लेकिन एलन मस्क के एक फैसले से यूजर्स काफी नाराज हैं। आज से ही सभी फ्री ब्लू टिक जो है वो छीन लिए जाएंगे। वहीं हिमाचल प्रदेश में बिजली उपभोक्ताओं को महंगी बिजली का करंट लगेगा। 22 से 46 पैसे प्रति यूनिट तक बिजली की दरें बढ़ गई हैं। हिमाचल प्रदेश से जुड़ा अपडेट ये अगले सप्ताह से प्रदेश में कोरोना की बंदिशें भी लग सकती हैं। मास्क पहनना भी अनिवार्य हो सकता है। इस तरह के अपडेट्स आ रहे हैं। वहीं हिमाचल में ग्रीष्मकालीन स्कूलों में 4 अप्रैल तक छुट्टियां, 5 से नया शैक्षणिक सत्र शुरू होगा। यानी हिमाचल प्रदेश के ग्रीष्मकालीन स्कूलों में 1 से 4 अप्रैल तक छुट्टियां रहेगी। हिमाचल प्रदेश में बनी बीपी शुगर समेत 11 दवाइयों के सैंपल फेल हो गए हैं और बाजार से इनके स्टॉक को वापस मंगवाया गया है। दिल्ली से जुड़ी खबर है, अब 1 जून से सरकारी स्कूलों में लागू होगी पीएफसी। राजधानी के सरकारी स्कूलों के लिए शैक्षणिक सत्र 2023-24 को लेकर शिक्षकों की post फिक्सेशन यानी पीएफसी मतलब कि स्वीकृत पदों की संख्या अब 1 अप्रैल की बजाय 1 जून 2023 से सभी स्कूलों में लागू की जाएगी। वहीं राजस्थान में डॉक्टरों की हड़ताल पर राजस्थान हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से जवाब मांगा है। 11 अप्रैल को सुनवाई होगी। अब व्हाट्सएप पर इस्तेमाल कर सकेंगे इंडिया post पेमेंट bank की सर्विस, ग्राहकों को सुविधाएं मिलने जा रही हैं। पूरे भारत के ग्राहकों के लिए व्हाट्सएप बैंकिंग सेवाओं की शुरुआत की घोषणा की गई है। इंडिया पोस्ट पेमेंट bank से जुड़ा अपडेट है। वहीं उत्तराखंड सरकार को राहत, हाईकोर्ट ने आबकारी नीति के संशोधित प्रस्ताव पर मुहर लगा दी है। बिहार से जुड़ी खबर आ रही है, बिजली की दरें नहीं बढ़ेगी, नियामक के बढ़े हुए रेट देखकर सरकार ने सब्सिडी को बढ़ाया है। बिहार सरकार ने बिहार में बिजली की दरों को लेकर बड़ा फैसला लिया है और सरकार ने बिजली की दरें नहीं बढ़ाने की बात कही है। झारखंड को लेकर अपडेट आ रहा है, हेमंत सोरेन कैबिनेट ने दो नई बसें खरीदने को मंजूरी दी है। रांची शहर में परिवहन सेवाएं और मजबूत होगी। राजधानी दिल्ली में पिछले पंद्रह दिनों में कोरोना के मामले बढ़े हैं, लेकिन चिंतित न हो, सीएम अरविंद केजरीवाल ने बताया। दिल्ली में लगभग चार हजार टेस्ट रोजाना किए जा सकते हैं। प्राइवेट में एक लाख से ऊपर रोजाना टेस्ट की क्षमता है। ऑक्सीजन भी पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। वहीं देश के पचास हजार से अधिक ग्राम मॉडल गांव घोषित किए गए हैं। स्वच्छता पर बावन हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। नए वित्त वर्ष में सरकार ने देश के और पचास हजार गांव को मॉडल गांव बनाने का लक्ष्य तय किया है। वही दोस्तों, 1 अप्रैल से क्या महंगा होगा और क्या सस्ता होगा, ये भी आप लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा। यानी नया वित्त वर्ष शुरू हो रहा है तो नए वित्त वर्ष में कई नई चीजें भी लागू होगी, जिनका ऐलान इस साल वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट 2023 में किया था। इलेक्ट्रिक चिमनी जो है वो महंगी हो जाएगी। 1 अप्रैल से इलेक्ट्रिक चिमनी, सोना और प्लेटिनम जैसे सामानों की कीमतों में इजाफा हो जाएगा। जो किचन में हम चिमनी लगाते हैं उससे जुड़ा अपडेट है। साथ ही सिगरेट, नकली ज्वेलरी यानी आर्टिफिशियल ज्वेलरी, खिलौने भी महंगे हो जाएंगे। मोबाइल और टीवी सस्ते हो सकते हैं। कैमरा, फोन, डीएसएलआर, लैपटॉप सस्ते हो सकते हैं। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियां भी सस्ती होगी। राजधानी दिल्ली से जुड़ी बड़ी खबर, आबकारी नीति केस मनीष सिसोदिया को झटका लगा है। स्पेशल सीबीआई कोर्ट ने जमानत याचिका खारिज कर दी है। दिल्ली की विशेष सीबीआई अदालत ने इस मामले में सिसोदिया की जमानत याचिका को खारिज कर दिया है। निचली अदालत के फैसले के खिलाफ मनीष सिसोदिया अब दिल्ली हाईकोर्ट में अपील करेंगे। मध्य प्रदेश में शिवराज सरकार का सैनिकों के लिए बड़ा फैसला, अब मिलेंगे 1 करोड़ रुपए।
भोपाल में पहली बार होने जा रही तीनों सेनाओं की हाई लेवल कॉन्फ्रेंस के बीच शिवराज सरकार ने सैनिकों को दी जाने वाली अनुदान राशि में बढ़ोतरी का यह बड़ा फैसला लिया है। अब परमवीर और अशोक चक्र प्राप्त करने वाले सैनिकों को एक करोड़ रुपए की राशि मिलेगी और इसी तरह महावीर चक्र और कीर्ति चक्र वाले सैनिकों को पिचहत्तर पिचहत्तर लाख रुपए और वीर और शौर्य चक्र पाने वाले सैनिकों को पचास पचास लाख रुपए दिए जाएंगे। वहीं सेना, नौसेना और वायुसेना मेडल, गैलेंट्री अवार्ड वाले जवानों को पच्चीस लाख रुपए दिए जाएंगे। बड़ी खबर है, बिहार में टॉपर्स को बिहार बोर्ड का एक और तोहफा मिला है। नीट और जेईई मेन समेत कई परीक्षाओं की कोचिंग फ्री मिलेगी। इंटर और मैट्रिक के रिजल्ट की मेधा सूची में शामिल सभी छात्र छात्राओं को बिहार बोर्ड फ्री में कोचिंग करवाएगा। झारखंड में कोरोना से निपटने की तैयारियों को लेकर आज अस्पतालों में मॉक ड्रिल होगी, तैयारियों की समीक्षा की जाएगी। वहीं मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी सरकार अब इन लोगों को हाउस टैक्स में छूट देने वाली है। सैनिक कल्याण मंत्री गणेश जोशी ने कैंट क्षेत्रों में रहने वाले पूर्व सैनिकों को और जेसीओ व उच्च स्तर के अधिकारियों को हाउस टैक्स में छूट देने की नियमानुसार कार्रवाई शुरू करने के निर्देश दिए हैं। वहीं झारखंड में अप्रैल महीने में बढ़ जाएगी बिजली की दरें। अप्रैल महीने के अंत तक बिजली की नई दरें घोषित होगी। इस तरह के अपडेट्स हैं। वहीं छत्तीसगढ़ से जुड़ा अपडेट है, अप्रैल में किसी भी दिन आवेदन करें, मिलेगा पूरा बेरोजगारी भत्ता। सीएम भूपेश बघेल ने यह बड़ी घोषणा की है, बोले कि हमारा हाथ युवाओं के साथ। वहीं पंजाब सरकार ने भी बड़ा फैसला लिया, किसान भाइयों के खाते में आएंगे पंद्रह हजार रुपए प्रति एकड़ जमीन का मुआवजा बढ़ा है। हरियाणा में अब वार्षिक परीक्षा से वंचित परीक्षार्थी भी दे सकेंगे दसवीं और बारहवीं की परीक्षा, बोर्ड प्रशासन ने एक अवसर दिया है। मध्य प्रदेश से जुड़ी खबर, पचास हजार कर्मचारियों के लिए खुशखबरी, दैनिक वेतन भोगी कर्मचारियों की सैलरी में पच्चीस प्रतिशत की बढ़ोतरी। वहीं घरेलू कंपनी मिवी ने लॉन्च किया ड्यूल आरजीबी वाला दुनिया का पहला गेमिंग ईयरबड्स। भूकंप के झटकों से जम्मू कश्मीर हिला, रिक्टर स्केल पर चार दशमलव तीन तीव्रता मापी गई है। इकतीस मार्च को भूकंप आया। राजस्थान के कई इलाकों में बारिश देखने को मिली है। बेमौसम बरसात से किसान भाइयों को बड़ा नुकसान हुआ है। जियो सिनेमा पर आप फ्री में देख सकेंगे आईपीएल दो हजार तेईस। वहीं बड़ी खबर है कि नवजोत सिंह सिद्धू को आज पटियाला जेल से रिहा किया जा रहा है। इसकी जानकारी नवजोत सिंह सिद्धू के ट्विटर पर दी गई है। उत्तर प्रदेश में शराब शौकीनों को बड़ा झटका लगेगा। आज से देसी और अंग्रेजी के दाम बढ़ने जा रहे हैं। UP में शराब के बढ़े हुए दाम आज से ही लागू हो जाएंगे। साथ ही UP सरकार ने आईपीएस राजकुमार विश्वकर्मा को राज्य का कार्यवाहक पुलिस महानिदेशक डीजीपी नियुक्त किया है। आइए दोस्तों अब आपको बताते हैं gold price today, silver price today, सोने चांदी के भाव। शुक्रवार सुबह सोने का भाव उनसाठ हजार सात सौ पंद्रह रुपए प्रति दस ग्राम पर रहा। वहीं चांदी का भाव इकहत्तर हजार चार सौ छियालीस रुपए प्रति किलोग्राम पर रहा है। आईबीजे के ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको इसकी विस्तृत जानकारी मिलेगी। वहीं फिर से कोरोना रफ्तार पकड़ रहा है। बीते चौबीस घंटे में हमारे देश में कोरोना वायरस के तीन हजार पिचानवे नए मामले सामने आए हैं। पॉजिटिविटी रेट दो दशमलव छह एक प्रतिशत पर है। वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं Weather न्यूज एंड एनालिसिस। संपूर्ण भारत का आज 1 अप्रैल दो हजार तेईस का मौसम पूर्वानुमान। मौसम की जानकारी का ताजा अपडेट आ चुका है। स्काईमेट Weather अपडेट के मुताबिक अगले चौबीस घंटों के दौरान राजस्थान, गुजरात और पश्चिमी मध्य प्रदेश के ज्यादातर हिस्सों में मौसम साफ रहेगा। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब के कुछ इलाके, हरियाणा, गंगीय पश्चिम बंगाल और उत्तरी उड़ीसा में हल्की से मध्यम बारिश के साथ ही एक या दो स्थानों पर भारी बारिश और ओले गिरने की उम्मीद है। पश्चिमी हिमालय के ऊपरी इलाकों में छिटपुट हिमपात हो सकता है। वहीं उत्तर और पूर्वी राजस्थान, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु और साथ ही केरल में एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश संभव है।
आज के मुख्य समाचार अपडेट में फ़िलहाल बस इतनी ही खबरें। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करेगा। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।